अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए एक budget mic ऑप्शन कंसिडर करना चाहते हैं जिसमें ऑडियो क्वालिटी बहुत अच्छी आती हो, तो बोया माइक बेस्ट ऑप्शन है। और इसका जो वायर है वो भी काफ़ी लंबा है, बट प्रॉब्लम ये है कि जब हम रिकॉर्डिंग करते हैं ना, तो ये जो लंबा वायर है ना, ये सबसे ज़्यादा परेशानियाँ क्रिएट करता है, क्योंकि आप एक जगह खड़े होकर अगर वीडियो नहीं बना रहे हैं, आगे पीछे मूव कर रहे हैं, सामने आपका ट्राईपॉड रखा है, कैमरा रखा है, लाइट्स रखी हैं, तो इस सब में, इस सेटअप में ये जो वायर है ये बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है, परेशानियाँ क्रिएट करता है। तो उस केस में ना आप wireless mic का ऑप्शन कंसिडर कर सकते हैं। अब समस्या ये आती है कि wireless mic लें तो कौन सा लें, क्योंकि जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर ऑप्शंस हैं, रोड है, DJI है, तो इनका जो प्राइस रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा है, करीब 25 से 30 हज़ार और इससे भी ऊपर पड़ जाता है। और इनिशियली इतना पैसा माइक में लगाना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है। बोया का माइक तो आपका सात आठ सौ में आ जाता है, तो ऐसा कोई माइक जो आपको बहुत ज़्यादा महंगा भी ना पड़े और जिससे आपका काम भी बन जाए, ऑडियो क्वालिटी भी अच्छी आए, वो आप कंसिडर कर सकते हैं। और उसके लिए थोड़ा रिसर्च करने के बाद मैंने एक माइक ऑर्डर किया और अब आप बताइए ये अच्छा माइक है या नहीं है, क्योंकि इसका सारा टेस्ट मैं आपके सामने करूँगी। तो ये है ग्रेनारो का माइक और इस पर प्राइस रेंज लिखा है 4000 के आसपास, लेकिन ये मुझे 1600 में मिल गया। और मैंने ये जब सेल चल रही थी ना उस टाइम लिया, तो इसकी प्राइस काफ़ी अच्छी मुझे मिल गई। तो ये करीब 1600 में मुझे ये माइक पड़ा है। तो चलिए देखते हैं इसमें हमें क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले आ जाता है आपका वारंटी कार्ड, और इसके अलावा ये है हमारा माइक। तो ये इस तरह के चार्जिंग केस में आता है और इसमें हमको दो चीज़ें मिल रही हैं। एक है हमारा ट्रांसमीटर और ये है हमारा रिसीवर, ये दोनों चीज़ें हैं। और इसके साथ और देख लेते हैं पहले, ये मिलती है हमको एक यूज़र मैनुअल जिसको रेफ़र करेंगे हम। और इस बॉक्स में आई गेस कि कुछ वायर्स हैं, हाँ बिल्कुल। तो ये है एक आपका चार्जिंग केबल और ये कुछ अडेप्टर्स हैं। तो ये है हमारा टाइप सी अडेप्टर और पीछे इसमें हमें मिल रहा है 3.5 पॉइंट mm का जैक, तो इसमें हम microphone वगैरह भी कनेक्ट कर सकते हैं। और एक और ये अडेप्टर है, तो ये आईफोन के लिए है और पीछे भी इसमें आपको एक पोर्ट मिल रहा है, आ, ये भी टाइप सी चार्जिंग केबल है। लेट्स सी कैसे यूज़ करना है। तो ये दो अडेप्टर्स हैं, ये हो गया आपका चार्जिंग केस और ये उसका चार्जिंग केबल। और अब दूसरी चीज़, ये जो माइक है ये आप किस किस फ़ोन के मॉडल में, कैमरे में कहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो पहली चीज़ तो ये आपको टाइप सी वाला पोर्ट मिल रहा है, तो एंड्रॉयड में आप इसे यूज़ कर सकते हैं ईजीली। लेकिन फिर भी कौन से कौन से एंड्रॉयड मॉडल्स में हम इसे यूज़ कर सकते हैं वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर मेंशन्ड है, तो इसे आप ओप्पो में यूज़ कर सकते हैं, वीवो में यूज़ कर सकते हैं, रियलमी ब्रांड में यूज़ कर सकते हैं। मतलब इस ब्रांड के जो भी मोबाइल फ़ोन्स हैं आप उनमें इसे यूज़ कर पाएंगे। इसके साथ साथ अगर फिर भी कनेक्शन नहीं हो पाता है तो फ़ोन सेटिंग्स में जाकर आपको सर्च करना है OTG और टर्न ऑन OTG power supply. इसके बाद आप इसे अपने फ़ोन में कनेक्ट कर पाएंगे। अब हम देख लेते हैं कि ये जो हमारा ट्रांसमीटर है इसमें आपको क्या-क्या मिल रहा है। तो एक पोर्ट यहाँ पर ये है और इसके अलावा ये है हमारा जहाँ से हमारा ऑडियो रिकॉर्ड होगा, ये है आपका पावर बटन, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें इसमें हैं। अब ये जो हमारा है रिसीवर, तो रिसीवर में आपको एक ये पोर्ट मिल रहा है। ऑल्दो इसमें चार्जिंग की ज़रूरत नहीं है, ये प्लग एंड यूज़ है, सिर्फ हमें इसे कनेक्ट करना है और इसे यूज़ करना शुरू कर देना है, कोई इसकी चार्जिंग की ज़रूरत नहीं है। अब क्या है कि जैसे आप आईफोन में इसे कनेक्ट करना चाहते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग क्या है वीडियोस आईफोन से रिकॉर्ड करते हैं, तो आईफोन कनेक्टिविटी के लिए आपको क्या करना है, ये जो आपको एक और अडेप्टर मिल रहा है ये देखिए, तो पहले तो इस रिसीवर को आपको इस अडेप्टर में ऐसे लगाना है, इंसर्ट करना है और फिर ये आप लगाएंगे अपने आईफोन में और फिर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये आईफोन कनेक्टिविटी के लिए है और अगर आपका एंड्रॉयड फ़ोन है तो फिर आपको ये अडेप्टर लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली ही इसे सीधा अपने फ़ोन में इंसर्ट करेंगे और यूज़ करना शुरू कर देंगे। अब पहली चीज़ तो इसे जब हमें स्टार्ट करना है तो हम कैसे करेंगे, तो ये जो पावर बटन आपको दिख रहा है इसे आपको तीन सेकेंड्स के लिए प्रेस करना है, तो फिर ये आपको दिख रहा होगा लाइट इसकी ब्लिंक होना स्टार्ट हो गई है। तो जब ये कनेक्टेड नहीं होता है तो रेड और ग्रीन लाइट ब्लिंक होती है और जब कनेक्शन सक्सेसफुल हो जाता है तो सिर्फ ग्रीन लाइट इसमें विजिबल होती है। तो ये तब होगा जब आप इसको फ़ोन में कनेक्ट करेंगे और फिर आप इसको यूज़ करना शुरू कर देंगे। इसी तरीके से अगर हम इसे टर्न ऑफ करना है तो फिर से हम इसे थ्री सेकेंड्स के लिए प्रेस करेंगे तो इसका लाइट ऑफ हो गया है। तो इस तरह से इसमें हमें कनेक्शन करना है।
चलिए अब हम चेक कर लेते हैं कि किस तरह का ऑडियो क्वालिटी हमें इस Mic में सुनने को मिलेगा। तो पहली चीज़ तो ये जो Mic है इसमें आपको तीन लेवल मिलते हैं नॉइस रिडक्शन के। वो आप कैसे टर्न ऑन करेंगे, तो ये जो स्विच है जब आप इसको एक बार प्रेस करेंगे तो वो होगा हमारा first level of noise reduction, दूसरी बार प्रेस करने पे second level of noise reduction और तीसरी बार में थर्ड लेवल। तो थर्ड लेवल तो तब यूज़ होता है जब बहुत ज़्यादा शोर होता है, तब आपको यूज़ करना है। अदरवाइज़ जो फर्स्ट और सेकंड लेवल है वो भी सफिशेंट होता है। तो अब मैं आपको ये तीनों लेवल ट्राई करके बताऊंगी और अभी फ़िलहाल आपको थोड़ा बहुत बैकग्राउंड नॉइज़ सुनाई दे रहा होगा, जो जनरल एक नॉइज़ होता है वो आपको अभी सुनाई दे रहा होगा। अब मैं क्या कर रही हूँ, जो फर्स्ट लेवल है उसको टर्न ऑन कर रही हूँ।
तो अभी आपको थोड़ा बहुत जो बैकग्राउंड नॉइज़ है वो थोड़ा सप्रेस्ड हुआ है, कम सुनाई दे रहा होगा। और अब मैं क्या करूँगी, जो सेकंड लेवल है उसको टर्न ऑन करूँगी, लेकिन उससे पहले जो ऑडियो क्वालिटी है उसको आप थोड़ा ध्यान से सुनिए। नॉइज़ थोड़ा बहुत रिड्यूस हुआ है और ऑडियो क्वालिटी किस तरह की है ये आप ऑब्ज़र्व करिए। अब मैं कर रही हूँ सेकेंड लेवल को टर्न ऑन। तो ये हो गया हमारा second level of noise reduction. अब इसमें आपको पिछले लेवल से थोड़ा ज़्यादा नॉइज़ रिड्यूस हुआ है इस वाले में, और ऑडियो क्वालिटी है उस पर भी आप ध्यान दीजिए कि किस तरह की ऑडियो क्वालिटी आ रही है। क्या जो ओरिजिनल आवाज़ है वैसी ही आ रही है या फिर सप्रेस्ड आवाज़ आ रही है, इस चीज़ को ऑब्ज़र्व करिए। अब हम क्या कर रहे हैं, जो थर्ड लेवल है नॉइज़ रिडक्शन का उसको टर्न ऑन करेंगे। तो उसमें क्या होगा, जो भी आसपास का शोर होता है वो एकदम से सप्रेस होता है या नहीं, वो चीज़ हम देखते हैं। तो अब हम इसको एक बार और प्रेस करेंगे। तो क्या अब आपको कोई भी शोर सुनाई दे रहा है, आसपास की कोई भी आवाज़ सुनाई दे रही है? क्योंकि पीछे लोग वगैरह हैं जो बातें कर रहे हैं, गाड़ियाँ भी निकल रही हैं और कंस्ट्रक्शन वगैरह की भी आवाज़ थोड़ी-थोड़ी आ रही है। तो अगर आपको वो सारी आवाज़ें नहीं सुनाई दे रही हैं, दैट मीन्स जो इसका नॉइज़ रिडक्शन है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। लेकिन इसके साथ आपको एक चीज़ और ऑब्जर्व करनी है कि क्या मेरा जो ऑडियो है वो आपको क्लियरली सुनाई दे रहा है, क्योंकि नॉइज़ रिडक्शन जब होता है तो ऑडियो क्वालिटी है वो भी थोड़ा घट जाती है, क्योंकि ओरिजिनल ऑडियो नहीं सुनाई देता, सप्रेस्ड ऑडियो सुनाई देता है। तो अगर ऑडियो क्वालिटी आपको अच्छी सुनाई दे रही है, अच्छी क्वालिटी आ रही है, दैट मीन्स जो थर्ड लेवल है नॉइज़ रिडक्शन का वो बहुत ही बढ़िया है। लेकिन मेरे हिसाब से जो मैंने ऑब्जर्व किया है तो जो सेकंड लेवल है नॉइज़ रिडक्शन का, मेरे हिसाब से वो बेटर है, क्योंकि उसमें जो एक, क्या आपको गाड़ी की आवाज़ आ रही है? अगर आपको गाड़ी की आवाज़ नहीं आई है या फिर बहुत कम आई है तो मैं कहूँगी इसका नॉइज़ रिडक्शन बहुत ही ज़बरदस्त है। तो इसका मैं वापस से नॉर्मल मोड ऑन करती हूँ। अब आपको जो नॉर्मल शोर वगैरह है, बैकग्राउंड नॉइज़, वो सारी चीज़ें सुनाई देंगी। लेकिन मेरे हिसाब से मैंने जो ऑब्ज़र्व किया है, जो सेकंड लेवल है नॉइज़ रिडक्शन का, वो बेस्ट है मेरे लिए, क्योंकि इतना ज़्यादा शोर नहीं होता। और जिस समय मैं वीडियोज़ रिकॉर्ड करती हूँ उस टाइम कोशिश करती हूँ कि बहुत ज़्यादा शोर ना हो। तो फर्स्ट और सेकंड लेवल मेरे लिए अप्रोप्रिएट है। लेकिन हाँ, अगर आपके आसपास बहुत ज़्यादा शोर है तो फिर आप third level of noise reduction भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप आउटडोर शूट करते हैं तो उसमें तो third level of noise reduction बहुत अच्छा है। लेकिन एक चीज़ और जो मुझे मुझे ऑब्ज़र्व किया मैंने कि थर्ड लेवल में नॉइज़ जो आपकी ऑडियो है वो थोड़ा सा फ्लैट हो रही है। अगर वो ओरिजिनल ऑडियो आती है, सुनाई देती है, जैसा कि अभी आप वीडियो में शायद सुन पा रहे होंगे, तो फिर आप थर्ड लेवल भी यूज़ कर सकते हैं। बट मेरे हिसाब से फर्स्ट और सेकेंड लेवल अप्रोप्रिएट है नॉइस रिडक्शन के लिए और ऑडियो क्वालिटी अच्छी बनाए रखने के लिए।
तो इसकी ऑडियो क्वालिटी भी आपने सुन ली, किस तरह का नॉइज़ कैंसलेशन है वो भी आपको समझ में आ गया होगा। तो मुझे लगता है कि इस बजट रेंज में this is one of the best deals, क्योंकि ना सिर्फ इसमें आपको अच्छी ऑडियो क्वालिटी मिल रही है, नॉइस रिडक्शन मिल रहा है, वायरलेस ऑप्शन है, और सबसे अच्छा तो इंसर्ट करिए, प्लग करिए और यूज़ करना शुरू कर दीजिए। तो कोई भी इस तरह का चार्जिंग का भी झंझट नहीं है। और सबसे अच्छी चीज़ है इसकी बैटरी लाइफ, जो अभी तक मुझे बहुत अच्छी लगी कि आप मैंने अभी इसे एक घंटे से ऊपर ट्राई किया है। बाकी आने वाले वीडियोस में मैं इसी माइक से रिकॉर्डिंग करूँगी तो ये सारी चीज़ें भी टेस्ट हो जाएंगी और जो भी मेरे एक्सपीरियंसेस होंगे वो मैं आप सभी के साथ शेयर करती रहूँगी। तो मुझे लगता है कि इस बजट रेंज में अगर आपको किसी माइक में ये सारी चीज़ें मिल रही हैं तो वो वाकई में बहुत ही अच्छी डील है। तो फ़िलहाल अगर आप wireless mic का ऑप्शन सर्च कर रहे हैं तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। अच्छा, इसमें भी दो मॉडल हैं। मैंने जो यूज़ किया है वो है जिसमें एक सिंगल ट्रांसमीटर और रिसीवर है, और इसमें जो दूसरा मॉडल आता है उसमें आपको दो ट्रांसमीटर और एक रिसीवर मिलता है। तो वो तब यूज़ होता है जब इंटरव्यू वगैरह के लिए आपको दो माइक की रिक्वायरमेंट होती है, तो उस हिसाब से आप उसे देख सकते हैं। मेरे हिसाब से मुझे सिंगल ट्रांसमीटर और रिसीवर की रिक्वायरमेंट थी तो मैंने वो चीज़ परचेज़ की, और अकॉर्डिंगली जो इसका प्राइस होगा वो वैसा होगा, क्योंकि सिंगल वाले ऑप्शन में 1600 के आसपास मुझे पड़ा, जो कि आपको शायद 2000 तक में भी पड़ जाए, और डबल वाले का जो प्राइस रेंज है थोड़ा सा इस वाले से ज़्यादा होगा, तो वो आप देख लीजिए। और जो इसका लिंक है एग्जैक्टली यही जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो मैं नीचे मेंशन कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप उसके हिसाब से जो आप लेना चाहें सिंगल वाला डबल वाला वो आप देख सकते हैं। और अगर आपको कहीं और ये थोड़ा रीज़नेबल अमाउंट में मिलता है तो आप अपने लोकल मार्केट में भी जाकर इसको सर्च कर सकते हैं। तो फ़िलहाल मेरे हिसाब से आप चाहें तो इसे देख सकते हैं, यूज़ करके देख सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में मैंने ज़्यादातर चीज़ों को कवर किया है इस माइक से रिलेटेड। फिर भी अगर कुछ रह जाता है तो आने वाली जो वीडियोज़ हैं उनमें मैं कवर कर ही दूँगी, क्योंकि आने वाले सभी वीडियोज़ में मैं अभी इसी माइक को यूज़ करने वाली हूँ, क्योंकि मैं टेस्ट करना चाहती हूँ कि इसकी जो ऑडियो क्वालिटी है वो कैसी आ रही है और जो इसका सर्विस है वो कैसी है, वो सारी चीज़ें मैं टेस्ट करूँगी। तो वो मेरे साथ बने रहें अगले वीडियोज़ में भी, और आपको भी ये सारी चीज़ें देखने समझने को मिलेंगी। तो इस वीडियो में फ़िलहाल बस इतना ही, मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।